नमस्कार, NEWS@9 प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं अमृत उपाध्याय। आइए जल्दी से देखते हैं आज की headlines. Rule of law index में सुधार करेगी सरकार, कमेटी का किया गया गठन, वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट करता है जारी। डोमेस्टिक सिस्टमैटिकली इंपॉर्टेंट बैंक्स 2021 की लिस्ट जारी, SBI, ICICI और HDFC को मिली जगह, अर्थव्यवस्था के लिए बेहद जरूरी होती हैं ये बैंक्स। और नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को मिली मंजूरी, अगस्त में की थी प्रधानमंत्री ने घोषणा, जलवायु परिवर्तन से निपटने में मिलेगी मदद। चलिए खबरों की शुरुआत करें, उससे पहले एक बार फिर बता दूं कि अगर आप इस बुलेटिन को पीडीएफ फॉर्मेट में पढ़ना चाहते हैं तो amrit upadhyay 007 टेलीग्राम चैनल पर जाइए, जहां इसकी पीडीएफ रोजाना मिलती है। खबरों को शुरू करते हैं। कानून मंत्रालय ने रूल ऑफ लॉ इंडेक्स में भारत की रैंकिंग में सुधार के लिए एक समिति का गठन किया है। ये समिति 23 मंत्रालयों और विभागों के साथ मिलकर काम करेगी। रैंकिंग में सुधार के मकसद से सरकार ने एक private agency market Excel data matrix private limited को भी हायर किया है। गौरतलब है कि world justice project rule of law index जारी करता है। साल 2008 से जारी किए जा रहे इस इंडेक्स के जरिए समाज में सकारात्मक बदलाव लाने की कोशिश की जाती है। इंडेक्स के मुताबिक कानून के शासन और समाज में अर्थव्यवस्था, शिक्षा और सुरक्षा के बीच सकारात्मक संबंध होता है। कानून का शासन भ्रष्टाचार और गरीबी को मिटाने में मददगार है। यह लोगों को गरीबी, बीमारी और अन्याय से सुरक्षा मुहैया कराता है। साल 2022 में जारी रूल ऑफ लॉ इंडेक्स में 140 देशों को शामिल किया गया था। भारत को इसमें 77वीं रैंक हासिल हुई थी। पहली रैंक डेनमार्क को और आखिरी पायदान पर वेनेजुएला काबिज रहा था। इंडेक्स में 8 कारक कंस्ट्रेंट्स ऑन गवर्नमेंट पावर्स, भ्रष्टाचार की अनुपस्थिति, ओपन गवर्नमेंट, आधारभूत अधिकार, ऑर्डर एंड सिक्योरिटी, खुली सरकार, सिविल जस्टिस, क्रिमिनल जस्टिस को शामिल किया जाता है। इस खबर की अहमियत को समझने के लिए साल 2018 में UPSC की प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए सवाल पर गौर करिए। सवाल पूछा गया था, रूल ऑफ लॉ इंडेक्स निम्न में से किसके द्वारा जारी किया जाता है? Amnesty International, International Court of Justice, Office of UN Commissioner for Human Rights या फिर वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट। आरबीआई ने डीएसआईबीज यानी डोमेस्टिक सिस्टमैटिकली इंपॉर्टेंट बैंक्स 2021 की लिस्ट जारी की है। 2020 की तरह इस साल की लिस्ट में SBI, HDFC और ICICI को जगह दी गई है। गौरतलब है कि जुलाई 2014 में आरबीआई ने डीएसआईबीज के लिए एक फ्रेमवर्क जारी किया था, जिसे 2015 में लागू किया गया था। इसके मुताबिक आरबीआई सिस्टमैटिक इंपॉर्टेंट स्कोर के आधार पर बैंकों को डीएसआईबी घोषित करेगा।
आरबीआई ने SBI को 2015 में, ICICI को 2016 में और HDFC को 2017 में डीएसआईबी का दर्जा दिया था। डीएसआईबी की अवधारणा 2008 में आए वित्तीय संकट के बाद सामने आई थी। इनके बारे में too big to fail phrase का यूज किया जाता है। मतलब ये कि अगर ये बैंक्स फेल होते हैं तो पूरी वित्तीय व्यवस्था पर इसका खतरनाक असर दिखेगा। किसी बैंक को एसआईबी का दर्जा हासिल होने के फायदे भी होते हैं, मसलन वित्तीय संकट के समय सरकार से मदद मुहैया कराया जाना और केंद्रीय बैंक नियमन और निगरानी में भी इन पर खासा ध्यान दिया जाता है। भारत में केंद्रीय बैंक के तौर पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया काम करती है। आरबीआई द्वारा जारी लिस्ट में पांच बकेट होती हैं। इनमें ICICI और HDFC को एक बकेट में तो SBI को तीन बकेट में जगह दी गई है। दरअसल अपने आर्थिक और राष्ट्रीय महत्व के चलते इन बैंकों को टीयर वन इक्विटी के तौर पर ज्यादा आरडब्ल्यूए यानी रिस्क वेटेड एसेट्स मेंटेन करना पड़ता है। इसी के मुताबिक बकेट में जगह मिलती है। SBI को 0.60 प्रतिशत का तो ICICI और HDFC को 0.20 प्रतिशत का आरडब्ल्यूए मेंटेन करना पड़ता है। भारत सरकार कृषि उत्पादों के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए ब्लॉकचेन तकनीक का प्रयोग करेगी। ब्लॉकचेन तकनीक के जरिए सरकार निर्यात वाली सभी फसलों के उत्पादन को बढ़ावा देने का काम करेगी। साथ ही उत्पादों को केमिकल फ्री बनाने पर जोर दिया जाएगा। नीति आयोग ने सेब की खेती के लिए एक पायलट प्रोजेक्ट भी लॉन्च किया है। इसमें पूरी सप्लाई चेन में गुणवत्ता और पारदर्शिता का ध्यान रखा जाएगा। आपको बता दें कि ब्लॉकचेन तकनीक के नाम से साफ है कि ब्लॉक्स की चेन या श्रृंखला। इस तकनीक में ब्लॉक्स की एक सीरीज होती है। इन ब्लॉक्स में सूचनाएं होती हैं। ये सूचनाएं क्रिप्टोग्राफी के जरिए इनकोडेड होती हैं। क्रिप्टोग्राफी डेटा को स्टोर करने और आगे ट्रांसमिट करने का एक तरीका है। ये किसी पर्टिकुलर फॉर्म में ही आगे भेजा जाता है, जिससे इसे केवल वे ही डिकोड कर सकते हैं जिनके लिए इसे भेजा गया है। ये डाटा को चोरी होने से और किसी भी तरह के ऑल्टरेशन से बचाने का तरीका है। अगर ब्लॉकचेन का प्रयोग मनी ट्रांसफर के लिए किया जा रहा है तो ब्लॉक्स में सेंडर का नाम, रिसीवर का नाम और अमाउंट की जानकारी होती है। इसके अलावा ब्लॉक्स में एक हैश भी होता है। हैश यूनिक आइडेंटिफायर कोड्स होते हैं। इस हैश की तुलना आप फिंगरप्रिंट से कर सकते हैं। जैसे फिंगरप्रिंट यूनिक होते हैं, वैसे ही हर हैश यूनिक होता है। पिछले ब्लॉक का हैश अगले हैश में भी शामिल किया जाता है। एक हैश उस ब्लॉक का भी होता है। ऐसे ही हर ब्लॉक में पिछला कोड होने की वजह से नया ब्लॉक इंसर्ट करने के लिए पिछले हैश का कोड मालूम होना चाहिए। अगर कोई व्यक्ति बिना पिछले हैश की जानकारी के नया कोड इंसर्ट करता है तो उसे सारे ब्लॉक्स में बदलाव करना पड़ेगा। मैथमेटिकल कैलकुलेशंस इतनी जटिल होती हैं कि पूरे लेजर के हर ब्लॉक में बदलाव करना मुश्किल है। इस तरह सूचनाएं चाक चौबंद तरीके से सुरक्षित होती हैं। ब्लॉकचेन P2P नेटवर्क पर आधारित होता है, तो किसी एक ब्लॉक में बदलाव करने पर सारे नोड्स को पता चलता है।
यह तकनीक डिसेंट्रलाइज्ड यानी विकेंद्रीकृत नेचर की है, यानी किसी एक सिस्टम से पूरी चेन कनेक्ट नहीं होती, बल्कि पूरी चेन के सारे सिस्टम एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं। ब्लॉकचेन कई तरह के हो सकते हैं, जैसे पब्लिक ब्लॉकचेन, इसमें सारी सूचनाएं सबके लिए ओपन होती हैं। प्राइवेट ब्लॉकचेन को कुछ लोगों के समूह तक सीमित रखा जाता है। एक तीसरा नेटवर्क हाइब्रिड तरीके का होता है, इसमें कुछ लोगों की पहुंच कुछ सूचनाओं तक होती है, जबकि कुछ सूचनाओं से उन्हें प्रतिबंधित किया जाता है। केंद्र सरकार ने 19,744 करोड़ रुपए के आउटले के साथ नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को मंजूरी दी है। इसका मकसद भारत को ग्रीन हाइड्रोजन के उत्पादन और निर्यात में वैश्विक हब बनाना है। इससे जलवायु परिवर्तन से निपटने में भी मदद मिलेगी। इस मिशन से तकरीबन 50 मिलियन मीट्रिक टन सालाना कार्बन उत्सर्जन कम होगा। गौरतलब है कि नेशनल हाइड्रोजन मिशन की घोषणा प्रधानमंत्री ने अपने भाषण में 15 अगस्त 2021 को की थी। आपको बता दें कि ग्रीन हाइड्रोजन को नवीकरणीय ऊर्जा का उपयोग करके इलेक्ट्रोलाइसिस के जरिए पानी से उत्पादित किया जाता है। इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन उत्पन्न होते हैं। इसका कोई भी बाई प्रोडक्ट ऐसा नहीं है जो पर्यावरण के लिहाज से नुकसानदेह हो। इसके अलावा ग्रे और ब्लू हाइड्रोजन भी पाई जाती है। ग्रे हाइड्रोजन की बात करें तो ये भारत के बल्क प्रोडक्शन का हिस्सा है। इसे हाइड्रोकार्बन्स मसलन फॉसिल फ्यूल, प्राकृतिक गैस आदि से हासिल किया जाता है। इसका बाई प्रोडक्ट कार्बन डाइऑक्साइड है। ब्लू हाइड्रोजन की बात करें तो इसे भी फॉसिल फ्यूल के जरिए ही हासिल किया जाता है, लेकिन इसके बाई प्रोडक्ट जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड है। लेकिन इन बाई प्रोडक्ट्स को कैप्चर और स्टोर कर लिया जाता है। आइए अब जल्दी से देखते हैं आज के बुलेटिन पर आधारित क्या सवाल बन सकते हैं। पहला सवाल है, निम्नलिखित में से किन बैंकों को डीएसआईबीज घोषित किया गया है? ICICI, HDFC, SBI या फिर उपरोक्त सभी। दूसरा सवाल है, हाल ही में केंद्र सरकार ने ब्लॉकचेन तकनीक को कृषि उत्पादों के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए प्रयोग किया है। निम्न में से कौन सी विशेषताएं ब्लॉकचेन से संबंधित हैं? पारदर्शिता, विकेंद्रीकरण, सुरक्षा या फिर उपरोक्त सभी। आइए देखें पिछले बुलेटिन में मैंने क्या सवाल पूछे थे और उनके सही जवाब क्या है। पहला सवाल था, नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा या से कथन असत्य है या है? आर्टेमिस कार्यक्रम में तीन भागीदार एजेंसियां हैं, यूरोपीय अंतरिक्ष agency, Japan aerospace exploration agency और Indian space research organisation. Chinese lunar exploration programme का नाम तियांगोंग है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी। अगला सवाल था, रानी वेलु नचियार से संबंधित कथनों पर विचार करें। रानी वेलु नचियार का शासन आंध्र प्रदेश के ऊपरी तटीय प्रदेशों में विस्तृत था। रानी वेलु नचियार ने फ्रांसीसियों के विरुद्ध संग्राम में अपने राज्य का नेतृत्व किया था। रानी वेलु नचियार की कमांडर का नाम कुइली था। रानी वेलु नचियार ने टीपू सुल्तान, स्थानीय सामंतों, मरुधु भाइयों और थंडावरायण पिल्लई के समर्थन से फ्रांसीसियों के खिलाफ लड़ाई लड़ी। कूट के माध्यम से सही उत्तर बताना था। एक, दो और तीन, केवल तीन, दो और चार, एक और तीन। सही जवाब है इसका ऑप्शन बी, केवल तीन।
तो आज इस बुलेटिन में फ़िलहाल इतना ही रखते हैं। कल रात फिर आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए, ठीक से पढ़ाई कीजिए। नमस्कार।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।